दोस्तों, radiomanmeet पर एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं vedprakashbhardwaj आज आपके लिए अपनी एक व्यंग्य रचना लेकर आया हूँ। व्यंग्य रचना का शीर्षक है, मैं बनारस नहीं गया। वैसे इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मैं बनारस नहीं गया और भी बहुत सारी जगह नहीं गया, बहुत सारे लोग नहीं गए। अब इससे मुझे कोई शिकायत नहीं है। हाँ, बनारस को शिकायत हो सकती है कि मैं वहाँ क्यों नहीं गया। जब देश के प्रधानमंत्री गुजरात छोड़कर बनारस जा सकते हैं तो मेरे हरियाणा से बनारस जाने में क्या समस्या थी। वैसे भी हरियाणा व यूपी पड़ोसी हैं, ऐसे पड़ोसी जो प्रेम से हमेशा लड़ते रहते हैं, फिर भी मैं बनारस नहीं गया। ईमानदारी से कहूँ तो मैंने इस बारे में कभी सोचा ही नहीं। जीवन में बहुत कुछ ऐसा है जिसके बारे में मैंने नहीं सोचा। इस मामले में मेरा चरित्र नेताओं जैसा है। आप चाहें तो मुझे इस मामले में भ्रष्ट कह सकते हैं कि मैं आम नागरिक होकर भी नेताओं जैसा चरित्र रखता हूँ। वैसे भ्रष्ट होने का ठेका सिर्फ नेताओं और अधिकारियों के पास नहीं है। देश में यह आज़ादी आम आदमी को भी है। बहरहाल मैं बनारस नहीं गया। मेरे बनारस न जाने के एक दो या चार छः कारण हैं या हो सकते हैं। निजता के अधिकार से मैं उन्हें बताना उचित नहीं समझता। वैसे भी मैं कोई ऐसा काम करना नहीं चाहता जिससे सरकार की छवि धूमिल हो। आजकल पता भी नहीं चलता कि कब कौन सी बात देश विरोधी हो जाए। मैं बनारस नहीं गया। इतना सजग नागरिक होने के बाद भी मैं बनारस नहीं गया। बनारस से मुझे बेढब बनारसी याद आते हैं। मैं बेढब बनारसी से कभी मिला नहीं, पर सुना है वह बड़े लेखक थे। मैं भी लेखक हूँ। एक लेखक दूसरे से मिलता नहीं है, उसे पढ़ता नहीं है। मैं तो अपना लिखा तक नहीं पढ़ता। इससे बड़ा लेखक होने को साबित करना आसान हो जाता है। लोग कहते हैं, देखो कितना बड़ा लेखक है, देश और समाज की चिंता में अपना लिखा भी भूल जाता है। इससे लेखक होने का भ्रम बना रहता है। लंबे व स्वस्थ लेखकीय जीवन के लिए भ्रम जो है एक च्यवनप्राश की तरह होता है।
वैसे कौन है जो यहाँ भ्रम में नहीं है? नेताओं को भ्रम है कि जनता उसे चाहती है, जनता को भ्रम है कि नेता उनका विकास करेंगे। लेखक को पाठक का भ्रम होता है तो पाठक को लेखक के होने पर। बापड़ा सोचता है, क्या लिखा है, कविता है, कहानी है या शोक संदेश है। लेखक लिखता कुछ है और पाठक कुछ और समझ कर पढ़ जाता है। दोनों अपने भ्रम में खुश रहते हैं। बहरहाल, मैं बनारस इसलिए नहीं गया कि बनारस ने कभी बुलाया ही नहीं। वह बुलाता, टीए डीए की व्यवस्था रहती तो चला भी जाता। एक कारण और भी रहा कि मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूँ। एक बार जम्मू की जगह, एक बार जम्मू की जगह मुंबई पहुँच गया था। वह तो मैं मुंबई स्टेशन से ही वापस आ गया, वरना आज लोग मुझे बीते ज़माने का सुपरस्टार कहते। खुशफहमी जिंदाबाद। पिछले दिनों जब सुना कि बनारस का काफ़ी विकास हो गया है तो एक बार मन किया कि ज़रा विकास को देख लिया जाए। फिर अपने शहर को देखकर सोचा कि यहाँ भी तो विकास हो चुका है, ऐसा ही कुछ होगा, इसलिए इतनी दूर जाने का क्या फ़ायदा। वैसे बनारस की कई चीज़ें मशहूर हैं। बेढब बनारसी तो थे ही, बनारस के पान भी मशहूर हैं और बनारस के ठग भी। वैसे ठग आजकल राजधानियों में ही मिल जाते हैं, फिर बनारस जाने का क्या फ़ायदा, इसलिए मैं बनारस नहीं गया। बहरहाल अपनी बात यहीं समाप्त करता हूँ। कहीं ऐसा ना हो बनारस नाराज़ हो जाए और मुझे इनविटेशन भेज ही दे, फिर तो जाना पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल मैं बनारस नहीं गया। धन्यवाद।